जलवायु परिवर्तन विश्व के सामने सबसे बड़ी समस्या है। ग्लेशियर पिघल रहे हैं, नदियों में बाढ़ का विकराल स्वरूप पहले से कहीं अधिक देखने को मिल रहा है, जिसका सीधा असर जीवन पर पड़ रहा है। पहाड़ी प्रदेश हिमाचल नदियों, पहाड़ों, ग्लेशियरों सहित प्राकृतिक संसाधनों का राज्य है, लेकिन विकास के नाम पर पहाड़ों का सीना छलनी किया जा रहा है। इसी को ध्यान में रखते हुए बुद्धिजीवी काम तो कर रहे हैं, बावजूद इसके सार्थक परिणाम सामने नहीं आ रहे हैं। जलवायु परिवर्तन के चलते शिमला में संवेदीकरण को लेकर नीति निर्धारण पर एक दिवसीय कार्यशाला रखी गई, जिसमें हिमाचल के वैज्ञानिकों ने एक साथ बैठक कर मंथन किया। वैज्ञानिकों का कहना है कि ग्लेशियर लगातार पिघल रहे हैं, जलवायु परिवर्तन तेजी से देखने को मिल रहा है। अगर हम जलवायु परिवर्तन के बुरे परिणामों से बचना चाहते हैं तो हमें अपने क्रियाकलापों पर ध्यान देते हुए तापमान वृद्धि के कारकों को नियंत्रित करने के बारे में ठोस कदम उठाने चाहिए। ऐसे उपाय अपनाने चाहिए जिससे ताप वृद्धि धीमी हो। हिमाचल प्रदेश ने आज से सिंगल इस्तेमाल किए जाने वाले प्लास्टिक को भी बंद कर दिया है, जो इस दिशा में महत्वपूर्ण कदम है। वैज्ञानिक कुलकर्णी कहते हैं कि जलवायु परिवर्तन के लिए हिमाचल या भारत जिम्मेदार नहीं है, बल्कि दुनिया के वो देश हैं जिन्होंने औद्योगिकरण कर प्रदूषण फैलाया। हिमाचल प्रदेश विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं पर्यावरण परिषद के निदेशक ललित जैन ने बताया कि जलवायु परिवर्तन पर प्रदेश के वैज्ञानिक और अधिकारी मंथन कर रहे हैं। ग्लेशियर को किस तरह से बचाया जाए, प्राकृतिक संसाधनों का दोहन वैज्ञानिक तरीके से किया जा सके, इस पर बल दिया जा रहा है। उन्होंने बताया कि जिस रफ्तार से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, साल 2050 तक 2.0 डिग्री सेल्सियस तक तापमान बढ़ जाएँगे, जिसके परिणाम स्वरूप दुनिया को भयानक हीटवेव का सामना करना पड़ सकता है। समुद्र के स्तर में बढ़ोतरी होने से लाखों लोग बेघर हो जाएँगे, कई पादप जंतुओं की प्रजाति विलुप्त हो सकती है। हिमाचल में आज से एकल उपयोग प्लास्टिक में स्टिक, ईयरबड, गुब्बारे में लगी plastic stick, ice cream stick, candy stick, plastic के डंडे, सजावट में इस्तेमाल होने वाले पॉलीस्टीरिन, कटलरी प्लेट, कप, चाकू ट्रे, गिलास, फॉर्क, स्ट्रॉ इत्यादि शामिल है। एकल उपयोग होने वाली प्लास्टिक वस्तुओं का निर्माण, भंडारण, वितरण, बिक्री और उपयोग पर भी प्रतिबंध लगाया गया है।
कि जलवायु परिवर्तन पे आज एक दिवसीय ये कार्यशाला रखी गई है। आप सभी जानते हैं जलवायु परिवर्तन एक रियलिटी है जो हम सबके सामने आ चुकी है। इसके ऊपर हमने देश के जो उच्चतम इंस्टीट्यूट्स हैं उसके साइंसदान बुलाए हैं, एक्सपर्ट्स बुलाए हैं जो आज जलवायु परिवर्तन के ऊपर और ख़ासकर हिमाचल के ऊपर फोकस करके अपनी बात रखेंगे। देखिए, साइंसदानों का अनुमान है कि 2050 तक दो डिग्री टेम्परेचर हमारी पूरी पूरे दुनिया का बढ़ सकता है। यदि ऐसा होता है तो जो हमारी बर्फ़ वाले स्थान है, उनके ऊपर मैक्सिमम इसका असर पड़ेगा। जो बर्फ़ पहाड़ों पर जमी है वो नदियों में आ जाएगी, उससे बाढ़ आने की आशंका है और बहुत सी चीज़ें इसके साथ जो जुड़ी हुई हैं वो सभी आशंका है। परंतु यदि हम आज भी उचित कदम उठाएँ तो हमारे पास लगभग कोई 25-30 साल हैं, हम इस चीज़ को रोक सकते हैं। जाहिर सी बात है, जलवायु परिवर्तन एक बहुत ही गंभीर विषय है और हम सबको मिलकर इस पे काम करना पड़ेगा। देखिए, पश्चिमी देशों में बहुत से ऐसे देश हैं जो पहाड़ी क्षेत्र हैं। हम सबने स्विट्ज़रलैंड का नाम सुना है। यदि हम देखें तो डेवलपमेंट और जलवायु परिवर्तन, इन दोनों को साथ साथ रखकर हमें करना पड़ेगा। साइंस की आज ऐसी तकनीकें हैं जिससे कि हम डेवलपमेंट भी कर सकते हैं, पहाड़ियों को भी बचा सकते हैं, जलवायु को भी बचा सकते हैं और क्लाइमेट चेंज को प्रिवेंट कर सकते हैं। हमारी ये इच्छा है कि आज की कार्यशाला से हम ऐसा ही कोई वाया मीडिया निकालें जिससे कि विकास भी ना रुके और जलवायु परिवर्तन को भी हम बचा सकें। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मेट्रोलॉजी जो है ये सारा स्टडी करता है ग्लेशियर्स को। आज उनके प्रतिनिधि भी यहाँ पर मौजूद हैं। जाहिर सी बात है क्योंकि हिमाचल के जो उच्चतम पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर ग्लेशियर्स रहते हैं। डेफिनेटली ग्लेशियर के ऊपर भी हम आज मंथन करेंगे और कोशिश करेंगे कि किस तरह से ग्लेशियरों का पिघलना हिमाचल के अंदर हम रोक सकें। एरिया तो बड़ा है परंतु ये बहुत ही एक स्पोरेडिक से एग्जांपल्स हैं। हमें लॉन्ग टर्म इसको देखना पड़ेगा कि जलवायु परिवर्तन का स्नो कवर एरिया के ऊपर कितना असर पड़ता है। परंतु आपने बात ठीक कही कि कहीं ना कहीं टेम्परेचर ज़रूर बढ़ रहा है, हम सारे महसूस कर रहे हैं। शिमला के अंदर भी अब कभी-कभी पंखे चलाने की ज़रूरत आ गई है, तो मैं इस बात से पूरा इत्तेफाक रखता हूँ।